हे विनर्स, हमारा आज का ये वीडियो कोई एक रेगुलर यूट्यूब वीडियो की तरह नहीं है, बल्कि हमारा ये habit building का एक माइक्रो कोर्स है जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। बहुत बार कोशिश की आदतों को डेवलप करने की नहीं कर पाए, तो ये वीडियो आपकी लाइफ का एक टर्निंग पॉइंट साबित हो सकता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको वो साइंटिफिक प्रोसेस बताने वाला हूं पूरा। अगर आपने इसको ध्यान से देखा तो मैंने बोला ना, ये आपकी जिंदगी का एक टर्निंग पॉइंट बन जाएगा। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि habit बेसिकली है क्या। habit एक वो प्रोसेस है जिस वजह से कोई भी काम ऑटो मोड पर चला जाता है, ऑटो पायलट मोड पर चला जाता है, अपने आप होने लगता है। यानी कोई भी काम को बार-बार करने के लिए हमें विल पावर, motivation, बिलीफ या किसी ट्रिगर या एनवायरनमेंट की जरूरत नहीं होती। हमारी डिपेंडेंसी उन पर से खत्म हो जाती है। समझने के लिए सबसे पहले कोई ना कोई अपनी बुरी आदत को देखो जिसको आप छोड़ना चाहते हो। कितना ही खुद को मोटिवेशन दे लो, कितने ही गोल्स बनाए होंगे आपने, कितने ही वीडियोस देखे होंगे, कितना ही विल पावर की प्रैक्टिस की होगी, पर फिर भी हम वो कर ही जाते हैं, ना चाहते हुए भी हम उसे कर जाते हैं। हम बहुत बार ये चीज सोचते हैं कि अब मैं ये नहीं करूंगा, या अब मैं सुबह जल्दी उठ के ही दिखाऊंगा, या अब से मैं एक्सरसाइज स्टार्ट कर दूंगा, अब से मैं बुक पढ़ने को अपनी एक habit बना लूंगा और बुक पढ़ना मैं जरूर से जरूर शुरू कर दूंगा। पर रिजल्ट फिर वही ढाक के तीन पात, दो पेज पढ़े उसके बाद बोर होने लगते हैं, दो दिन जल्दी उठे उसके बाद लगता है कि कौन उठेगा। मुझे एक शायर का एक शेर बहुत यहां पर याद आता है, वो कहते हैं कि मैं खुद ही हूं अपने आप के पीछे पड़ा हुआ, मैं खुद ही हूं अपने आप के पीछे पड़ा हुआ, मेरा शुमार भी तो मेरे दुश्मनों में है। और एक बार जो हमने अपने आप से कमिटमेंट कर दिया, उसके बाद ये कहता है कल फिर कर लेना भाई कमिटमेंट, क्योंकि आज तो ये टूटने वाली है। <laughs> हो, होता है कि नहीं ऐसा? तो बेसिकली इसके पीछे की साइकोलॉजी क्या है? हमारे माइंड में न्यूरो पाथवेज होते हैं, रास्ते। वो रास्ते एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक एक कनेक्शन एस्टैब्लिश करते हैं। जैसे आप याद करो कि बचपन में पहली बार आपने कभी शू लेस बांधा होगा, जूते का फीता बांधा होगा, तस्मा बांधा होगा, वो बांधने में कितनी दिक्कत आई होगी, कभी फिंगर ऊपर कभी नीचे नहीं बांधा जा रहा होगा। लेकिन आज अगर मैं आपको बोलूं कि वो शू लेस बांधो तो आप बड़ी इजीली बांध लोगे, और अगर मैं बोलूं कि आंखें बंद करके बांधो तो आप और भी इजीली बांध लोगे, क्योंकि वो आपके माइंड में कुछ पैटर्न्स को रजिस्टर कर चुका है। वो न्यूरो पाथवेज कनेक्ट हो चुके हैं, रास्ता बन चुका है। जैसे किसी घास की जगह पर अगर एक जगह पर बार-बार चला जाए तो वो घास प्लेन हो जाती है और वहां पर मिट्टी के रास्ते बन जाते हैं। और जितना ज्यादा हम उस जगह पर चलेंगे उतना ज्यादा वो रास्ता पक्का होता जाएगा, और उस न्यूरो पाथवे जो कनेक्शन एस्टैब्लिश हो रहा है, जितना ज्यादा हम उसे रिपीट करेंगे, उसको तोड़ना, उसको रोकना उतना ही मुश्किल बन जाएगा। तो अगर आज हम प्रोडक्टिव नहीं हो पा रहे तो यकीन मानो डिस्ट्रैक्शन ने बहुत बड़े-बड़े रास्ते बना लिए हैं। अगर हम आज किसी गलत habit को नहीं छोड़ पा रहे तो यकीन मानो उस गलत habit ने बहुत बड़े-बड़े रास्ते बना लिए हैं।
तो बेसिकली सबसे पहले हमको इस साइकोलॉजी को समझना पड़ेगा। तो अब ये तो समझ में आ गया कि कोई भी habit बनती कैसे, रिपीटिशन के कारण, बार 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 बार, हाँ बार बार करने के कारण। अब कोई भी habit बनानी हो तो बार बार उसे करना ही पड़ेगा जब तक वो आदत ना बन जाए। और रिपीटिशन जो है, repetition can make it permanent. किसी भी चीज को वो परमानेंट कर देता है रिपीटिशन। सो इजी, कितना आसान नहीं है ये, कोई आसान नहीं है। अब पंगा तो यही है कि हर बार जो बार बार होता है वो होता ही तो नहीं है। दो दिन जिम जाओ होता नहीं जी, दो दिन सुबह उठो उसके बाद होता नहीं जी, एक दिन बुक पढ़ने की कोशिश करो उसके बाद होता नहीं, दो दिन वो सोशल मीडिया से दूर रहने की कोशिश करो उसके बाद होता नहीं है। बार बार ही तो नहीं होता है एक्चुअल में, <laughs> नहीं होता ना। आप रिलेट कर पा रहे होंगे कि ये बार बार करना ही तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन कुछ लोग बड़ी इजीली बोल देते हैं कि रिपीट करो, रिपीटिशन करो। अब वो रिपीटिशन हो कहां से, उसके लिए मैं कुछ साइंटिफिक चीजें आपके साथ शेयर करता हूं। अटेंशन पूरी की पूरी यहीं रखना बस। तो सबसे पहला पॉइंट जिसको आपको फॉलो करना है वो है क्लैरिटी। ये डिसाइड करना कि आदत बनानी क्या है, रोज रोज क्या करने की जरूरत है, क्या habit है जिसे मुझे अपनाना है, उसे मुझे कैसे बदलना है, कौन से वो छोटे स्टेप्स हैं जो रोज मुझे लेने चाहिए इसको बदलने के लिए, क्या मेरा डेली रूटीन है जिसमें मैं इसको फिट कर सकता हूं। क्लैरिटी। और उस क्लैरिटी के लिए इन सब चीजों को रिटन डाउन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं इसको अपने habit ट्रैकर, मेरे पास ये एक habit ट्रैकर है जिसमें मैं सब अपनी चीजों को ट्रैक करता हूं कि कितना मैं किस किस चीज को, किस किस habit को बदलना चाहता हूं और कितना मैं उसे फॉलो कर पा रहा हूं। आप चाहो तो इस habit ट्रैकर को बाय कर सकते हो, बहुत नॉमिनल से कॉस्ट में आपको मिल जाएगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं। लेकिन नहीं करना तो कोई फर्क नहीं पैंदा मेरे दोस्त। नोटपैड लो, पेन लो, लिखो क्या habit को अपनाना है, क्या स्टेप्स उसके लिए लेने जरूरी हैं, कैसे किस टाइम पर डेली रूटीन के टाइम पर आप उसको सेट करोगे, फिक्स करोगे, और उसके बाद कौन से वो छोटे स्टेप्स होंगे जिनको आप आज से लेना शुरू करोगे। तो अगर हमें लगता है किसी पॉइंट ऑफ टाइम पर कि हम में motivation की कमी है, तो कमी motivation की नहीं है बल्कि क्लैरिटी की है। एक इंसान रेगिस्तान में कहीं दूर फंसा हुआ है, पानी न मिलने के कारण वो बहुत ज्यादा परेशान है, हताश है, वो इतना ज्यादा चल चल के थक चुका है कि अगर वो एक स्टेप भी और आगे बढ़ाना तो वो चल ही नहीं पाएगा, वो उठ ही नहीं सकता। वो ये सोच रहा है कि अब मैं खत्म हूं बस यहां पर। पर अगर उसे पता चल जाए कि थोड़ी सी दूर, 300 फुट दूर, थोड़ा सा ही दूर वहां पर पानी मौजूद है, तो कैसे एनर्जी नहीं आ जाएगी उसमें। जरा एक बार इमेजिन करके देखो, वो तो थका रहा इंसान रेगिस्तान में लेटा है, एक कदम और आगे नहीं बढ़ा पा रहा, उसको पता चल गया कि 300 फीट दूर पानी मौजूद है, कहीं से एनर्जी रिजर्वॉयर जो हमारे अंदर होता है वहां से एनर्जी उसके अंदर आ जाएगी। कैसे आएगी? क्लैरिटी से। कभी हमने अपनी जिंदगी में रिटर्न डाउन किया ही नहीं है, लिखा ही नहीं है, सिर्फ माइंड में है। इसलिए जैसे ही वो रेगिस्तान में जो इंसान है वो दम तोड़ देता बिना क्लैरिटी के, अगर उसको दूर पता ना चलता पानी का, वैसे ही हमारी habits भी दम तोड़ देती हैं क्योंकि हम उसको लेकर के क्लियर नहीं होते हैं। नेक्स्ट, अगर हमको किसी भी habit को बिल्ड करना है तो अब समझो the law of pain and pleasure को।
हम कोई भी अच्छी habit क्यों नहीं बिल्ड कर पाते, थोड़ा सोचो। क्योंकि हम पेन को मिनिमाइज करना चाहते हैं या उसको अवॉइड करना चाहते हैं या फिर प्लेजर की तरफ जाना चाहते हैं। अब आदत जो बदलना है या नई habit को जो बनाना है वो काफी बोरिंग और पेनफुल प्रोसेस हो सकता है माइंड के लिए, जैसा हमने अभी देखा, क्योंकि उसको कंफर्ट जोन से बाहर जाना पड़ता है, उसको आउट ऑफ द वे कई काम करने पड़ते हैं। इसीलिए क्योंकि आज तक रूटीन में जो हमने किया नहीं है वो करने में माइंड के पास पैटर्न्स ना होने के कारण उसे वो टफ लगता है और प्लेजरेबल तो बिल्कुल भी नहीं लगता। तो पॉइंट आता है कि कैसे उसे प्लेजरेबल बनाया जाए। उसके लिए सोचो कि how can I make it attractive, कि आदत के बनने पर, उसके बनने के प्रोसेस में मुझे मजा आए। तो माइंड को सबसे पहले उसके लिए हमको प्लेजर दिखाना पड़ेगा। जैसे बच्चे को लॉलीपॉप दिखा करके दवाई पिला दी जाती है ना, ठीक वैसे ही। अब ये जो बेनिफिट है ये तीन तरह से हम उसको दिखा सकते हैं। साइंटिफिक चीजें थोड़ा ध्यान से समझना। तीन तरह से हम बेनिफिट दिखा सकते हैं या प्लेजर दिखा सकते हैं, क्योंकि हमें प्लेजर नहीं मिल रहा तभी तो हम वो रिपीटिशन नहीं कर रहे। तो कैसे उसको प्लेजर दिखाएं? सबसे पहला प्लेजर है प्रोसेस बेस्ड, दूसरा है आउटकम बेस्ड और तीसरा है आइडेंटिटी बेस्ड। तो सबसे पहले जो प्लेजर दिया जा सकता है माइंड को वो है प्रोसेस बेस्ड, कि किसी काम को करने में मजा आ रहा है। जब आपको किसी काम को करने में मजा आता है तो वो इजी हो जाता है। तो प्रोसेस को कैसे एंजॉयबल बना सकते हैं हमको ये फाइंड आउट करना है। लेकिन यहां पर भी थोड़ी सी विडंबना यह है कि बहुत सी चीजों के प्रोसेस हमें मजेदार नहीं लगते। हम जो प्रोसेस मजेदार लग रहा है तो, तो habit पे वीडियो देखने का सवाल ही नहीं उठता, फिर तो हम उसको habit बना ही लेंगे क्योंकि हमको उसको करने में मजा आ रहा है। जितनी गंदी आदतें हमें पड़ी उसके प्रोसेस में ही तो मजा आ रहा था, तभी तो हमने वो बनाई। उसके लिए वीडियो थोड़ा देखा कि ये गंद काम करने के लिए कैसे किया जाए, मैं कर नहीं पा रहा हूं, या कोई ड्रग्स या नशा या कोई पॉन या किसी एडिक्शन को करने के लिए कैसे कैसे अपनाऊं। नहीं, वो डोपामिन रिलीज होता है और हम उसको ऑटोमेटिकली कर लेते हैं। तो सबसे पहला तो उसको रिपीट करने के लिए, प्लेजरेबल बनाने के लिए उसके प्रोसेस में हमें मजा आता है तो हम उसे कर सकते हैं। हाँ, कई जगह पर आप ये दे सक, देख सकते हैं कि जो भी काम आप कर रहे हैं उसके प्रोसेस को कैसे एंजॉयबल बना सकते हैं। दूसरा पॉइंट यहां पर आता है आउटकम बेस्ड। आउटकम बेस्ड का मतलब है कि कल को ये जो habit मैं अपनाता हूं इसको करने के बाद मुझे क्या मिलेगा या मैं क्या बन जाऊंगा। बेसिकली ये एक मोटिवेशनल फैक्टर है या इंस्पिरेशनल फैक्टर आप इसे बोल सकते हैं। motivation का मतलब जो चीज बाहर से हमें मिलती है, इंस्पिरेशन का मतलब जो इंटरनल स्पिरिट से इंटरनली जो हमें इंस्पायर करती है वो चीज। तो आपको फाइंड आउट करना है कि ये प्रोसेस करने के बाद मैं क्या बन जाऊंगा, उसको इमेजिन करना जो आपको फ्यूल दे। Means find your motivational factor.
दशरथ मांझी की मूवी आप सबने देखी होगी। अब दशरथ मांझी की क्या habit थी पहाड़ तोड़ने की? नहीं, उसके पास एक मोटिवेशनल फैक्टर था। उस मोटिवेशनल फैक्टर को बोला जाता है डब्ल्यू एच वाई, यानी वाई। उसका वाई क्लियर था कि उसको ये पहाड़ क्यों तोड़ना है। उसको वो आउटकम, उसको प्रोसेस बोरिंग लग रहा होगा, उसको थकान होती होगी, लेकिन वो सब वैनिश हो जाती है, वो दिखाई नहीं देती जब हम उसके आउटकम में प्लेजर ढूंढ लेते हैं। तो हम किसी भी habit को बिल्ड करने के लिए उसके आउटकम में motivation ढूंढें, एक वाई फैक्टर क्लियर करें कि मुझे ये काम क्यों करना है, और वाई में जो ताकत है वो दुनिया की किसी और चीज में नहीं है।
तेरे को क्या लगता था कि नहीं लौटेंगे? गलत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं।
ये वीडियो मैंने बनाया था और हो सकता है आपने ये वीडियो जरूर देखा होगा कि क्या ताकत है motivation में या वाई के फैक्टर में क्या ताकत है। तो जिस भी काम से हमें प्लेजर मिलता है वो इसलिए मिलता है क्योंकि उस चीज से हमारे माइंड में एक केमिकल रिलीज होता है। उस केमिकल का नाम होता है डोपामिन। ये प्लेजर से पहले वो डोपामिन रश हमें मिल जाता है, ये हमसे वो काम करवा देता है जो हम करना चाहते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि ये मिलने के बाद मुझे इससे प्लेजर मिलेगा, खुशी मिलेगी, एक आनंद की अनुभूति होगी। तो वो केमिकल कई बार उस काम को करते हुए रिलीज होता है, कई बार उस काम को सोच करके भी, करने से पहले भी वो डोपामिन रश मिल जाता है, डोपामिन रिलीज हो जाता है। आप देखोगे जो भी आदतें हमारी बन चुकी हैं, पहले क्या होता है जब एक इंसान नया-नया जुआ खेलता है, कोई गलत काम करता है, कोई पॉर्न एडिक्शन में जाता है, तो वो काम करने के बाद उसको डोपामिन मिलता है। लेकिन जब वो उस आदत को समझ जाता है तो वो काम करने से पहले उसके माइंड में डोपामिन रश होता है कि अरे आज ये काम करूंगा मजा आएगा, क्योंकि उसके मजे को वो एसोसिएट कर चुका है। ठीक इसी तरह अपना वाई फैक्टर फाइंड आउट करो कि इसके बाद जो मुझे मिलेगा वो कितना खूबसूरत होगा। क्या मैं सुबह जल्दी उठूंगा, एक्सरसाइज करूंगा तो कैसे मैं दिखूंगा, मेरी बॉडी कैसे इंप्रूव हो जाएगी, कपड़े मुझ पर कितने अच्छे जचेंगे, अगर मैं दो बुक्स फालतू पढ़ूंगा महीने में तो वो कितना ज्यादा मेरे इंटेलेक्ट पर इंप्रेशन क्रिएट करेगा। तो बेसिकली उस डोपामिन के लिए हमें एक ट्रिगर फाइंड आउट करना है, वो आउटकम बेस्ड चीज में हो सकता है कि क्या मेरा motivation है, क्या इंस्पिरेशन है, क्यों पहाड़ फोड़ना है, क्या मिलेगा इससे। वो वाई फैक्टर क्लियर अगर आपने कर लिया, क्लैरिटी अगर आप ले आए, तोड़ के रख दोगे जी आप भी कोई भी पहाड़। तो वो जो वाई फैक्टर है वो आपको किसी motivation से मिले, कहीं बाहर से मिले तो भी चलेगा, वो आपको इंस्पिरेशन से मिले, अंदर से निकल करके आए तो भी चलेगा, वो किसी बिलीफ सिस्टम से मिले, एनवायरनमेंट से मिले, इसीलिए बोलते हैं कि you are the average of the five people you spend your most of the time with. हम उन लोगों का एवरेज क्यों होते जाते हैं? क्योंकि एनवायरनमेंट से भी वो, वो motivation का फैक्टर हमें मिलता है, या आउटकम से मिले कि कल को वाई, क्यों मैं इस काम को कर रहा हूं, मैं इसको इसलिए करना चाहता हूं ताकि मैं इन लोगों को एक मुंह तोड़ जवाब दूंगा, या मैं अपनी फैमिली के लिए, अपने पेरेंट्स के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी वाइफ के लिए, अपने भाई के लिए, दोस्त के लिए, बहन के लिए इस काम को करना चाहता हूं। तो अगर वो वाई स्ट्रांग हो गया ना, मैं कहता हूं habit छोड़ो, habit का पापा भी डेवलप हो जाएगा। तो इसको करने का सबसे अच्छा तरीका है विजुअलाइजेशन।
जो आउटकम आप चाहते हैं उस आउटकम को विजुअलाइज कीजिए कि इसको करने के बाद मैं कैसा बन गया, कैसा दिखूंगा, क्या अचीव कर लूंगा, क्या पालूंगा। ये तो जब हम वो आउटकम ढूंढ लेते हैं ना, विजुअलाइजेशन में देखने लगते हैं। कई लोग बोलते हैं कि विजुअलाइजेशन विजुअलाइज करते करते क्या वाकई हमें वो मिल जाता है। इसके पीछे एक अलग साइंस है, किसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे भी ज्यादा फैक्टर जो क्रिएट होता है वो ये कि वो देख करके हमारे माइंड में एक डोपामिन रश होता है, जो डोपामिन हमें वो प्लेजर अनुभव करवाता है कि ये मिलने से मुझे ये प्लेजर मिल सकता है, तो हम वो काम करने के लिए उत्सुक हो जाते हैं। जो जिम जा रहा है ना इंसान, या जो रोज जॉगिंग कर रहा है, जो सुबह पांच बजे उठ रहा है, जो एक्स्ट्रा वेट उठा रहा है फालतू, क्या उसको पेन नहीं होता वो वेट उठाते हुए? होता भी है और नहीं भी होता। बॉडी को उसके सेम पेन हो रहा होता है जो आपको होगा, लेकिन उसके माइंड में पेन नहीं है, क्योंकि माइंड उस पेन से मिलने वाले प्लेजर को या बेनिफिट को ज्यादा देख रहा होता है। तो जो लोग जिम में जाकर के वेट उठा रहे हैं, वो जब मिरर में अपने आप को यूं करके देखते हैं ना, तो उनको वो जो आउटकम दिखाई दे रहा होता है ना, उसको उनसे जो प्लेजर मिल रहा होता है वो उस पेन से बड़ा होता है। मैंने कई बार बोला है कि हमारी जिंदगी को पेन एंड प्लेजर का law, the law of pain and pleasure he govern करता है। डॉक्टर सिगमंड फ्रॉइड ने पहली बार इस लॉ को बताया था कि कैसे हम हर उस चीज से भागना चाहते हैं जो हमें दर्द देती है और कैसे जो हमें प्लेजर देती है हम उसके पास जाना चाहते हैं। तो बेसिकली जो habit बिल्ड कर पाते हैं उन्होंने प्लेजर को उस habit के बिल्डिंग के प्रोसेस से, आउटकम से अटैच कर लिया है। वैसा ही करना पड़ेगा आपको। पहला प्रोसेस बेस्ड, दूसरा आउटकम बेस्ड और तीसरा आइडेंटिटी बेस्ड। कई लोगों को जो थोड़ा सा इंटरनल जर्नी पर होता है ना, उनको सबसे ज्यादा इफेक्ट करता है आइडेंटिटी बेस्ड चेंज, कि मैं क्या बन जाऊंगा इसके बाद, मेरी पर्सनालिटी कैसे हो जाएगी, मुझ पर कपड़े कैसे जचेंगे, मैं क्या-क्या अपनी हेल्थ में इंप्रूवमेंट लेकर के आऊंगा। तो वो अपनी आइडेंटिटी बेस्ड चेंज के साथ कनेक्ट ज्यादा कर पाते हैं। पर्सनालिटी बेस्ड चेंज क्या मिलेगा, इंटरनल लेवल पर भी मेरी क्या पर्सनालिटी हो जाएगी और एक्सटर्नली भी मैं कैसा पर्सनालिटी वाला इंसान हो जाऊंगा। तो आप अगर किसी habit को बिल्ड करना चाहते हैं तो देखो कि क्या आप वो आइडेंटिटी बेस्ड चेंज को तो नहीं पसंद करते हो। कई लोगों को मटेरियलिस्टिक या और चीजों से कोई लेना देना नहीं होता, उनको होता है कि मैं सेल्फ को कैसे एनहांस कर सकता हूं, अपने हायर वर्जन को कैसे अचीव कर सकता हूं। तो जब आप दो बुक्स फालतू पढ़ते हैं तो आपको ये रियलाइज होता है कि ये मुझमें कितना विजडम ऐड करेगा, ये मुझमें कितनी जानकारी बढ़ाएगा। नेक्स्ट, ये जो माइक्रो कोर्स habit building का आपके साथ शेयर कर रहा हूं, इसमें जानते हैं सबसे जरूरी पॉइंट ये समझना है, क्योंकि अक्सर हमारे साथ क्या होता है कि हम habit इसलिए नहीं बिल्ड कर पाते क्योंकि हम बहुत बड़ा टारगेट सेट कर लेते हैं। इतना बड़ा होता है कि दो दिन बाद हमारा माइंड उसको पेन से एसोसिएट करने लगता है, कंफर्ट जोन से बाहर उसको समझने लगता है। तो अगर हम चाहते हैं किसी भी habit को बिल्ड करना तो स्टार्ट स्मॉल, यानी एक छोटी शुरुआत कीजिए ताकि हमारा माइंड उस टास्क को किसी भी पेन से एसोसिएट ना करे।
तो कहने का मतलब है कोई भी इम्पॉसिबल गोल नहीं रखना कि पहले ही दिन हंड्रेड पुशअप्स मार लूंगा या पांच किलोमीटर दौड़ जाऊंगा या ये आदत जो पिछले दस सालों से मैं कंटिन्यू कर रहा हूं रोज डेली बेसिस पे इसको पांच मिनट में छोड़ दूंगा। नहीं, नई आदत आसान होनी चाहिए और वो तब होगी जब उसके स्टेप्स बहुत छोटे छोटे होंगे ताकि माइंड उसको स्टेप को एक्शन लेने के लिए उसमें पेन को फील ना करे, बहुत ज्यादा दिक्कत में ना आए, नहीं तो वो कई बार कंफर्ट जोन से बाहर चला जाने के कारण उस चीज को त्यागने लगता है, क्योंकि हमारा कंफर्ट जोन से बाहर जाना उतना इजी नहीं होता। तो कहने का मतलब है पहले habit बिल्ड करो, फिर उसकी इंटेंसिटी को धीरे धीरे बढ़ाओ। और james clear atomic habits के ऑथर एक बहुत खूबसूरत बात बोलते हैं कि जो habits होती हैं वो एटम्स की तरह होती हैं, बहुत छोटी लेकिन बहुत ज्यादा ताकतवर। वही काम अगर हमारी आदत बन जाए, रूटीन बन जाए, तो एक दशरथ मांझी भी पहाड़ को तोड़ सकता है। तो पहले आदत की आदत डालनी है, फिर मैसिव इंपैक्ट के लिए उसकी इंटेंसिटी को हम बढ़ा सकते हैं जब चाहें तब। जैसे पहले पांच पुशअप से हम स्टार्ट कर सकते हैं, एक हजार स्टेप्स की हम वॉक शुरू कर सकते हैं। अगर बुक पढ़ने की habit डेवलप करनी है तो सिर्फ बुक का एक ही पेज पढ़ सकते हैं या उससे भी छोटा हो तो आधा ही पेज पढ़ सकते हैं। लेकिन जो भी हम काम कर रहे हैं उसको हमें डेली ट्रैक करना चाहिए। ये एक फीलिंग देता है माइंड को, जब हम उसको डेली ट्रैक करते हैं ना, तो हमारे माइंड में, क्योंकि सारा का सारा गेम माइंड का है, तो हमारे माइंड में एक चीज रजिस्टर हो जाती है। वो अपने माइंड को ही हम खुद समझा लेते हैं कि मैं ये काम रोज करता हूं बिना थके, बिना किसी प्रॉब्लम के, और मुझे इसमें कोई पेन नहीं होता। और ठीक उसी तरह जो भी काम हम बार बार लगातार कर सकते हैं, चाहे वो छोटा ही हो, वो बहुत बड़े इंपैक्ट्स लेकर के आता है। जैसे आपने सुना होगा, अगर हम थोड़ा ही अमाउंट रोज हम सेव करें या हर मंथ हम एक एसआईपी लगाएं तो वो आगे चल के हमें कितना मैसिव रिटर्न देती है। अगर हम रोज सिर्फ दस या पंद्रह पुशअप करने की भी आदत बना लें तो तीन महीने के अंदर वो हमें कितने बड़े रिजल्ट दे सकती है। रोज अगर हम दो किलोमीटर दौड़ने की छोटी सी एक habit बना लें, वो हमारी हेल्थ को नेक्स्ट लेवल पर लेकर के जा सकती है। ठीक उसी तरह बुरी आदतें भी रोल प्ले करती हैं, चाहे वो स्मोकिंग हो, चाहे वो पॉर्न हो, चाहे किसी तरह का कोई ड्रग्स का एडिक्शन हो, अगर वो थोड़ा-थोड़ा रोज कर रहे हैं तो कुछ टाइम के बाद उनका इंपैक्ट दिखना शुरू हो जाता है। तो habit building के इस वाले प्रोसेस में भी the law of pain and pleasure काम करता है कि अगर हम अपने माइंड को एक्सट्रीम पेन देंगे तो आप देखेंगे दो दिन के बाद माइंड उसको त्याग देगा, उसको करना ही नहीं चाहेगा। हमको उसको प्लेजर बनाना है। हमको अगर प्लेजर ना भी बन सके तो एटलीस्ट हम ये कर सकते हैं कि वो माइंड को बहुत ज्यादा पेन ना लगे। इसलिए बहुत छोटी सी शुरुआत करो और मुझे कमेंट करके आपने जरूर बताना है कि कल से किस चीज की छोटी सी शुरुआत आप करने वाले हो। क्या आप एक पेज, पेज बुक का रोज पढ़ोगे? क्या आप पांच पुशअप से स्टार्ट करोगे? क्या थाउजेंड स्टेप्स की वॉक आप करने वाले हो? क्या वो काम है छोटा सा, बिल्कुल निन्ना सा, इतना सा, जो आप आज से अभी से शुरू करने वाले हो? और आप देखोगे अगर आपने इसको कंसिस्टेंट रखा, छोटी सी चीज को, बड़े इंपैक्ट ये लेकर के आएगा और मेरा भी ये वीडियो बनाना सफल हो जाएगा अगर आपने सिर्फ एक इस चीज को भी समझ लिया तो। नेक्स्ट, habit building के प्रोसेस में एक बहुत बड़ा स्टेप आता है जिसको हम बोलते हैं एनवायरमेंट। एक एग्जाम्पल से मैं आपको ये समझाने की कोशिश करता हूं। जैसे हम सबने स्ट्रॉबेरी देखी है। स्ट्रॉबेरी एक पर्टिकुलर प्लेस पर होती है जहां थोड़ी सी ठंड हो, बहुत ज्यादा नहीं, जहां थोड़ी ठंड हो, एक पर्टिकुलर एटमॉस्फेयर या टेम्परेचर उसको चाहिए होता है। लेकिन वही स्ट्रॉबेरी अगर हम रेगिस्तान में कहीं बोना चाहेंगे तो नहीं बोई जाएगी। अब कोई इंसान भी ये सिंपल सी बात बोल सकता है कि स्ट्रॉबेरी के बीज में पोटेंशियल होता है, बिल्कुल होता है स्ट्रॉबेरी बनने का, बड़ा झाड़ बनने का, पौधा बनने का, लेकिन वो पोटेंशियल तभी बाहर आ पाता है जब उसको सही एनवायरमेंट मिलता है। ठीक उसी तरह हमारे अंदर भी अनलिमिटेड पोटेंशियल है, लेकिन वो पोटेंशियल तब बाहर आ पाता है जब हमें सही एनवायरमेंट मिलता है। इसीलिए habit building के प्रोसेस में हमें ये जरूर ऑब्जर्व करना चाहिए कि हम किस एनवायरमेंट में रह रहे हैं। ऑब्वियसली कि कैसे लोग हैं हमारे आसपास। जैसे मैंने पहले भी बोला कि we are the average of the five people we spend our most of the time with. जिन लोगों के साथ समय बिता रहे हैं वैसे ही हम बनेंगे। जब भी हमें कोई आदत पड़ती है तो उसका बहुत बड़ा क्रेडिट हमारे आसपास के एनवायरमेंट को जाता है, लोगों को जाता है, दोस्तों को जाता है, हमारे उस सर्कल को जाता है जिसमें हम रहते हैं, उन लोगों को जाता है जो हमारे घर में रहते हैं। तो आपको अपने एनवायरमेंट पे बहुत कड़ी पैनी तीखी नजर रखनी है कि आपका एनवायरमेंट कैसा है। और अगर कई लोग ये कंप्लेंट करते हैं ना कि मेरे पास एनवायरमेंट ही नहीं है, मेरे पास वैसे दोस्त या लोग या घर का एटमॉस्फेयर भी वैसा है, तो आपको एक सलाह देता हूं बहुत खूबसूरत कि आप अपने दोस्त बढ़िया बढ़िया लोगों को बनाओ। डॉक्टर जो डिस्पेंजा को, दीपक चोपड़ा को, हैं, आप बना सकते हो केन होंडा को, आप बना सकते हो रॉबर्ट कियोसाकी को, रॉबर्ट स्कलर को, इतने सारे लोगों को अपना दोस्त बना सकते हो। तो कहने का मतलब है कि ये कंप्लेंट करने की जगह अगर वो लोग हमारे आसपास नहीं है तो आप उन लोगों तक पहुंच सकते हो जैसे आप इस वीडियो तक पहुंचे हो। क्योंकि अब तक अगर कोई भी इंसान इस वीडियो को देख रहा है तो ये कोई हलवा नहीं है, इतनी देर का वीडियो कंटिन्यूअसली देखना, उसका मतलब है कि आप सीरियस हो अपनी सेल्फ डेवलपमेंट को लेकर, अपनी ग्रोथ को लेकर के। तो अगर आप सीरियस हो तो मेरे से अगर कोई एक रिकमेंडेशन मांगोगे तो मैं कहूंगा कि यार बुक्स पढ़ना शुरू करो। और इसीलिए इस चैनल पर हमने बुक रिव्यू की एक सीरीज बहुत शानदार शुरू कर रखी है जिसमें कुछ अमेजिंग बुक्स का इंसाइट अपने पर्सपेक्टिव से, अपने इंटेलेक्ट से मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। तो उनको जरूर देखा करो, बुक जरूर पढ़ा करो, ये आपको एक खूबसूरत एनवायरनमेंट दे सकती हैं। नेक्स्ट, अगर आप habits को सीरियसली बिल्ड करना चाहते हैं और सेल्फ डेवलपमेंट की जर्नी पर हैं तो ये लास्ट पॉइंट आपकी बहुत हेल्प करने वाला है। ये है हमारी एनर्जीज को समझना। हमारी बॉडी में कई ऐसे पॉइंट्स हैं जहां पर हमारी एनर्जीज रेगुलरली फ्लो करती हैं। वैसे तो हम पूरे ही एनर्जी, हर चीज एनर्जी है, लेकिन कुछ ऐसे सेंटर्स हैं, कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जहां पर हमारी एनर्जी रेगुलरली फ्लो करती है, जिन्हें आज ह्यूमन साइकोलॉजी इस बात को मानती है, क्वांटम फिजिक्स इस बात को मानता है, एपिजेनेटिक्स इस बात को मानता है कि हमारी बॉडी में सेवन अलग-अलग जगह पर हमारी एनर्जीज जो हैं वो स्टोर्ड हैं।
अगर वो किसी भी एक जगह पर स्टक हो गई तो हम कितनी ही कोशिश कर लें, हम उससे ऊपर नहीं उठ सकते, जिनको चक्रास बोला गया। और ये सात जगह पर हमारी बॉडी में होते हैं। अगर हमारी एनर्जी बिल्कुल लोअर लेवल पर, हमारे रूट चक्रा पर, जो हमारे प्राइवेट पार्ट के बिल्कुल पास होता है जब हम बैठते हैं, हमारी रीढ़ की हड्डी के बिल्कुल पास जब हम बैठते हैं तो ये जमीन से टच होता है ये वाला पार्ट, वहां पर होता है। अगर हमारी एनर्जी किसी भी कारण से वहां पर स्टक है तो कितनी ही कोशिश कर लो, आप ये वीडियो पूरा देख चुके होगे, चार बार देख लोगे, पांच बार देख लोगे, अपने ही वीडियो के बारे में बोल रहा हूं, किसी और के बारे में नहीं, ये वीडियो काम करेगा ही नहीं, एक परसेंट भी नहीं करेगा अगर हमारी एनर्जी वो जो हमारा लस्ट सेंटर है, जहां से सिर्फ और सिर्फ जो हमें हवस देता है, वहां पर अगर स्टक है तो कितनी कोशिश कर लेंगे अगर हमारी एनर्जी सेकंड सेंटर पर, जो हमारे यहां पर नेवल के पास, हमारी जो नाभि है इसके पास होता है, यहां पर अगर वो स्टक है तो कितनी कोशिश कर लेंगे फिर भी हम उस काम को अंजाम नहीं दे सकते जिसको हम हैबिट बिल्ड करना चाहते हैं। तो हमारी एनर्जीज का इसमें बहुत बड़ा रोल है, बहुत बड़ा, जिसको कोई दो चार पांच मिनट में समझाना शायद मेरे लिए भी उतना पॉसिबल नहीं है। उसके लिए मैं एक बहुत खूबसूरत workshop कर रहा हूं जिसका नाम है Reinvent Yourself, जिसमें आप खुद को जानते हैं, अपनी habits को बदल सकते हैं, जिसमें आप अपनी एनर्जीज को चैनलाइज कर सकते हैं। और इस बार इस workshop को हमने कंप्लीटली ट्रांसफॉर्म कर दिया है, बदल दिया है। अगर आपने पहले हमारा कोई भी Reinvent Yourself workshop attend किया है तो इस बार आपको वो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल पर 2.0 लेवल पर मिलने वाला है। तो अगर आप चाहते हैं इस workshop में ज्वाइन करना तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं। ऑनलाइन जूम पर यह workshop होने वाली है। और अगर आप चाहते हैं कि हाँ नहीं मुझे इस workshop को नहीं ज्वाइन करना तो जुड़े रहिए मेरे साथ, बहुत से और ऐसे वीडियोस आते रहेंगे जो आपकी लाइफ में बदलाव लाते रहेंगे। लेकिन ये तीन घंटे का एक पावर पैक्ड workshop जिसमें हम ये चक्रास को जानेंगे, हम अपनी बॉडी के एनर्जी सेंटर्स को रेगुलेट करेंगे, हम कैसे स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ सकते हैं उसको जानेंगे, कैसे अपनी habits को बदल सकते हैं और कैसे अपने हायर वर्जन को अचीव कर सकते हैं अपनी जिंदगी में हाई होकर के, इन सबको हम इस workshop में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप इसकी डिटेल जानना चाहते हैं तो भी जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उस पर आप क्लिक कर सकते हैं, वहां से आपको इसका कंप्लीट इंसाइट मिल जाएगा कि इस workshop में हम क्या कुछ कवर करने वाले हैं। और हाँ, इस workshop में इस बार हम बहुत ही लिमिटेड सीट्स रखने वाले हैं ताकि हम सब लोगों के साथ कनेक्ट कर सकें, तो इसलिए first come first serve basis पर ये रजिस्ट्रेशन अवेलेबल हैं। डिस्क्रिप्शन में फिर बोल रहा हूं लिंक है, आप उस पर जरूर क्लिक कीजिएगा और जल्दी से जल्दी आप इस workshop में रजिस्टर कीजिए, ज्वाइन कीजिए।